भगवान का हिस्सा एक बार तीन दोस्ट कहीं किसी उत्सफ में शामिल हो वापिस लौट रहे थे तीनों का नाम राजू, संचीव और राजकुमार था रास्ते में उन्हें सोने के सिक्कों से भरा संदूग पड़ा मिला आओ इन्हें गिनकर आपस में बाट लेते हैं हाँ हाँ राजू, चलो गिनना शुरू करते हैं, चलो उन्होंने सिक्कों को गिनना शुरू किया एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नव दस ग्यारा बारा तेरा चौदा उनती सो अठानवे, निन्यानवे, तीन हजार वाह, क्या बात है, इन्हें आपस में बाटना आसान होगा हम में से हर एक को एक एक हजार के सिक्के मिलेंगे इन्हें तीन थैलों में बराबर बराबर यानि एक एक हजार सिक्के डाल देंगे तीन थैले तैयार हो गए मैंने अपने हिस्से का एक थैला ले लिया है मैंने भी अपना थैला ले लिया है आखरी बचा हुआ थैला अब मेरा है हम कितने खुश किस्मत हैं जो हमें ये अपार धन मिला है हाँ, ये बात तो है राजू, एक बात बता, तु इस धन का क्या करेगा? भई मैं तो ये मानता हूँ कि भगवान की कृपा है हम पर कि उसने हमें ये मौका दिया है इसलिए मैं तो अपने आप सिर्फ एक चौथाई सिक्के ही रखूंगा और बाकी के सिक्कों से भगवान का मंदिर बनवाऊंगा राजकुमार तु अपने इस धन का क्या करेगा? बता मैं आधे सिक्के अपने पास रखूंगा और बाकी के आधे भगवान के मंदिर में दान दूँगा परंतु तुमने नहीं बताया कि तुम इस धन का क्या करोगे? कौन? मैं? मैं तो यूँ करूंगा कि सारे सिक्कों को उपर भगवान की और उच्छा लूँगा जितने उन्हें चाहिए होंगे वो ले लेंगे और बाकी के नीचे गिरे सिक्के मैं अपने पास रख लूँगा वाह! क्या बात है? पुड़ने वाला हाथी एक समय की बात है एक बार एक आदमी